Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में बहुत ही प्यारा सा toran का डिज़ाइन बताने वाली हूँ। ये जो toran पट्टी है ये मैं पहले ही वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ, तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से इसको देख सकते हो कि कैसे बनाना है। बहुत ही सिंपल तरीका है। तो हम इस वीडियो में इसके नीचे का पार्ट बनाएंगे। मैंने यहाँ पे जो डिज़ाइन बनाया है वो एक एक डिज़ाइन को ये छोड़ के एक को गैप दे के फिर बनाया है। तो यहाँ पे टोटल मेरे पंद्रह लाइन बने हुए हैं। एक से शुरू करूँगी यहाँ पे बीच में, तो इस साइड सात डिज़ाइन के लिए स्पेस छोड़ा है और इस साइड सात डिज़ाइन के लिए, और यहाँ से बीच से आठवां वाला ये यहाँ पे शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हमें एक ही बनाना है जो डिज़ाइन है उसमें का। तो सबसे पहले एक गांठ लगा के यहाँ पे धागा को ज्वाइंट करेंगे और इसके बाद धागा को थोड़ा लंबा खींचेंगे और यहाँ पे एक पफ के जैसा हम यहाँ पे धागा खींचेंगे। यहाँ पे टोटल हम सात बार धागा को ऐसे क्रॉसिया में लेंगे, फिर इसे दो दो करके बनाएंगे। दो को एक बार में बनाया, फिर दो को एक बार में बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः बार में हमें इसको कंप्लीट करना है। सात बार हमने क्रॉसिया में धागा को लिया था और इसको हमें छः बार में कंप्लीट करना है। यहाँ पे देखिए कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पे एक चैन ये बना के पूरा कंप्लीट कर लेंगे। फिर यहाँ से हम दूसरे कलर का धागा यहाँ पे लगाएंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही बढ़िया सा डिज़ाइन है। आप भी इसे दिवाली के लिए ज़रूर बनाना। अगर आप चाहे तो इसे कलरफुल भी बना सकते हो। मैंने सिर्फ दो कलर के ऊन से बनाया है। अब यहाँ पे हम दूसरे कलर का धागा ज्वाइन करेंगे। आप यहाँ पे चाहो तो ग्रीन वाले धागों को काट सकते हो या फिर इसी में छोड़ सकते हो। तो इसे बनाने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पे धागा को ज्वाइन करना है। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए जो पहला वाला यहाँ पे चैन के जैसा दिख रहा है, जहाँ से ये डिवाइड हो रहा है, वहाँ से एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। उसके बाद फिर क्रॉसिया को क्रॉसिया में धागा को लेंगे और इसको लंबा खींचेंगे। फिर यहाँ से एक बार और खींचेंगे। चार बार हमें क्रॉसिया में धागा को लेना है और इन चारों को एक साथ बनाना है। यहाँ पे दो हम यहाँ पे छोड़ेंगे लास्ट में, इनको एक साथ बनाएंगे। बना लिया, फिर एक चैन बनाएंगे। अब इसके बाद जो नेक्स्ट वाला स्पेस जैसा दिख रहा है वहाँ से हम फिर चार बार धागा को लेंगे क्रॉसिया में। एक, दो, तीन, चार। चार बार धागे को लिया और इन चारों को एक साथ बना लेंगे। फिर एक चैन लेंगे और फिर यहाँ पे इसको एक बार फिर ऐसे ही हम चार बार यहाँ पे जो नेक्स्ट वाले स्पेस है वहाँ से चार बार क्रॉसिया में धागा को लेंगे। एक, दो, तीन, चार। चार बार धागे को लिया। अब इनको एक साथ बना लेंगे।
एक साथ बनाने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे छः हमने बनाया था ना, तो छः पफ ऐसे ही हम बनाएंगे। तीन बना लिया है, तीन और बनाएंगे। देखिए यहाँ पे टोटल छः बन चुका है। अब यहाँ पे क्रॉसिया जो है वो धागा में से निकाल लेंगे और यहाँ से जो पहला वाला चैन बनाया था वहाँ पे क्रॉसिया को डालेंगे, फिर वहाँ से चैन वाले को लेंगे और एक क्रॉसिया यहाँ पे पीछे की साइड से बना लेंगे। अब यहाँ पे एक चैन बनाएंगे, धागा को बीच में लेके आएंगे, यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर एक चैन बनाएंगे और फिर यहाँ पे जो चैन वाला स्पेस था वहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर अब इसके बाद एक चैन बना के और यहाँ पे फिर एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर एक चैन बनाएंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। हमें इस डिज़ाइन, इस वाले लाइन में सिर्फ एक ही डिज़ाइन बनाना था, इसलिए हमने यहाँ पे इसे ऐसा बनाया। नेक्स्ट वाला जो डिज़ाइन होगा जिसमें दो बनाना है उसमें थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट तरीके से होगा। तो यहाँ पे ये बना के और क्या करना है, यहाँ पे धागा को बांध के और कट कर लेना है। तो ये हमारा एक डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब धागा को बांध के कट कर लेंगे। अब ऐसे ही हमें डिज़ाइन ना पूरे toran में बनाना है। तो यहाँ पे हमें दूसरा वाला डिज़ाइन शुरू करना है। तो सबसे पहले सेम हमें ऐसे ही बनाना है जैसे हमने पहले वाला बनाया था। यहाँ पे पहले धागा को ज्वाइंट करना है सिंगल क्रॉसिया से, कर लिया ज्वाइंट। अब इसके बाद धागा को लंबा खींचेंगे और इसको छः बार क्रॉसिया में धागा को लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक बार पहले हमने लिया था उसको लेके सात। अब फिर दो बनाएंगे एक बार में, फिर दो बनाएंगे, ऐसे करके हमें छः बार बनाना है। छः बार बनाने के बाद जो लास्ट में बचेगा उसको एक बार में एक सिंगल क्रॉसिया बना लेना है। यहाँ पे यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेना है और उसके बाद जो धागा है दूसरे कलर वाला उसको यहाँ पे ज्वाइन करना है। जैसे हमने पहले वाले में बनाया था ना, सेम वैसे ही यहाँ पे भी हमें बनाना है। यहाँ पे भी हमें छः पफ बनाने हैं। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे इस धागे को ज्वाइंट करेंगे। अब यहाँ पे हम ग्रीन वाला धागा काटेंगे नहीं, क्योंकि हमें नेक्स्ट जो इसका दूसरा बनाना है इसी वाले में से बनाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने धागा को ज्वाइंट कर लिया। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जो पहला वाला स्पेस जैसा दिख रहा है वहाँ से हम एक सिंगल क्रॉस ये बना लेंगे। बना लिया। अब धागा को लंबा खींचेंगे और फिर यहाँ पे पफ बनाएंगे। चार बार धागा को इसमें क्रॉसिया में लेंगे और चारों को एक साथ बनाएंगे। यहाँ पे दो लास्ट के छोड़ देंगे, फिर उन दोनों को एक साथ में बनाएंगे। यहाँ पे दो छोड़ दिया, अब इसको एक साथ बना लेंगे। फिर एक चैन बनाएंगे और फिर यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला स्पेस दिख रहा है वहाँ से एक पफ बनाएंगे। चार बार धागे को लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार बार धागे को लिया। अब इसको एक साथ बना लेंगे।
बना लिया। अब फिर इसके बाद एक चैन बनाएंगे और फिर यहाँ पे ऐसे ही करके हम छः पफ बनाएंगे जैसे हमने पहले वाले में बनाया था। छः पफ बना लिया। अब इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, जो फर्स्ट वाला चैन था वहाँ पे क्रॉसिया को डालना है और इस वाले को डाल के और यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेना है। बना लिया। अब इसके बाद एक चैन बना के जो नेक्स्ट वाला चैन दिख रहा है वो उसमें एक सिंगल क्रॉसिया बनाना है, फिर एक चैन बनाना है और फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक सिंगल क्रॉसिया बनाना है। मतलब तीसरे वाले पफ में हमें यहाँ पे ले जाना है धागे को। ये हमारा यहाँ इसका बीच का पार्ट है तो बीच के पार्ट में लेके जाना है। अब यहाँ से ग्रीन वाला धागा फिर से हमें यहाँ पे ऊपर लेके आना है। तो हम क्रॉसिया में ऐसे धागे को डालेंगे और नीचे के साइड से इसको लेके आएंगे ऊपर, और जो ये पिंक वाला धागा है इसको नीचे के साइड कर लेंगे, नेक्स्ट वाले डिज़ाइन में काम आएगा ये। तो अब यहीं से हम यहाँ पे फिर से ये ग्रीन वाला डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। धागा को लम पहले यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे, उसके बाद यहाँ पे धागा को लंबा खींचेंगे फिर से जैसे हमने पहले बनाया वैसे ही। यहाँ से धागा को लंबा खींचेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार धागा लिया। अब इसको दो दो करके बनाएंगे छः बार में, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार में बना लिया। अब लास्ट में यहाँ पे फिर से क्या करेंगे, अब यहाँ से क्या हमें इस ग्रीन वाले धागा को कट कर लेंगे। यहाँ पे तीन में हमें बनाना था, लास्ट में तीन बचेगा तो इन तीनों को एक साथ बनाना था। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक चेन बना के इस धागा को कट कर लेंगे, क्योंकि अब हमें इसके बाद डिज़ाइन ही बनाना है। इस वाले लाइन में हमें दो ही डिज़ाइन बनाना था। अगर तीन बनाना होता तो हम धागा को नहीं कट करते, आगे वाले में फिर इस धागे को लेके जाते। धागा कट करने के बाद फिर से पिंक वाला धागा ऊपर लेके आएंगे और यहाँ पे पहले वाले स्पेस में एक सिंगल क्रॉसिया से यहाँ पे ऊपर के साइड में लेके आएंगे, लेके आ गए। फिर इसके बाद धागा को लंबा खींचेंगे, पफ बनाएंगे, चार बार धागे को लेंगे, एक दो तीन चार, चार बार धागे को लेंगे क्रॉसिया में और इन चारों को एक साथ बनाएंगे। लास्ट का दो छोड़ देंगे और इसको एक साथ बना लेंगे। फिर एक चैन बनाएंगे और फिर इसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला स्पेस दिख रहा है वहाँ से फिर एक पफ बनाएंगे। पफ बना लिया। पफ बनाने के बाद फिर एक चैन बनाएंगे और ऐसे ही करके हम यहाँ पे टोटल छः पफ बनाएंगे छः स्पेस में। छः पफ बना लिया।
अब यहाँ से क्या करेंगे, पहले वाले चैन में क्रॉसिया को डालेंगे, एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना के इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेंगे और फिर यहाँ से धागा को कट करके और बांध लेंगे। तो हमारा ये जो दूसरा लाइन है वो तैयार हो गया। ऐसे ही हमें तीसरा लाइन बनाना है। यहाँ पे एक छोड़ देना है और दूसरे वाले में यहाँ पे तीन हमें बनाना है, फिर उसके बाद चार बनाना है, फिर उसके बाद पाँच बनाना है, फिर छः, फिर सात, फिर आठ। ऐसे ही हमें इस साइड भी बनाना है, पहले एक के बाद दो बनाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीसरा वाला लाइन भी कंप्लीट कर लिया, एक दो तीन कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद चौथा बनाएंगे, ऐसे ही करके पूरा toran बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे टोटल आठ, जो मेरा सबसे लास्ट वाला लाइन बना था उसमें आठ डिज़ाइन बने हुए थे। तो ऐसे ही करके मैंने ये पूरा डिज़ाइन कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक, ऐसे ही इस साइड भी है, एक के बाद फिर दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे करके पूरा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हम इसके नीचे क्या करेंगे, या तो आप झालर लगा सकते हैं या फिर आप इसमें पोम पोम भी लगा सकते हैं मोती के साथ, या विदाउट मोती भी लगा सकते हैं। लेकिन जब आप पोम पोम लगाओगे तो इसमें मोती लगाओगे तो और भी अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पे क्या किया है, पोम पोम नहीं लगाया है, मैंने यहाँ पे झालर लगाया है। तो झालर लगाने के लिए क्या करना है, धागा को पहले यहाँ पे फोल्ड करना है और आपको जितना भी बड़ा झालर चाहिए उस हिसाब से इस धागे को फोल्ड करके और फिर इसको कट कर लेना है। यहाँ पे इसको कट कर लेना है। फिर इसके बाद क्या करना है, ये जो बीच में हमारे हर डिज़ाइन के लास्ट में ये जो होल जैसा बना हुआ है, इस होल में हमें इस धागे को डालना है और दोनों साइड हमें इक्वल करके यहाँ पे ये दोनों साइड इक्वल करना है। इक्वल करने के बाद यहाँ पे एकदम एक स्टार्टिंग में इसको छोटे से धागे से बांध लेना है। देखिए इक्वल कर लिया। अब ये धागा हमारा एक्स्ट्रा दिख रहा है, इसको कट करेंगे पहले तो। कट कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पे एकदम स्टार्टिंग में, बिल्कुल इसके स्टार्टिंग में उल्टा करके इसको और यहाँ पे दो तीन गांठ लगा लेंगे। इसके बाद क्या करना है, इसको यहाँ पे दो तीन गांठ लगाने के बाद इसको इक्वल करना है। यहाँ पे इसको ऐसे पकड़ के और इक्वल करेंगे और जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा धागा है ना उसको कट कर लेंगे। कट कर लिया। अब ऐसे ही हमारे पास जितने भी ये लाइन बने हुए हैं, यहाँ पे टोटल पंद्रह लाइन बने हुए थे, तो पंद्रह लाइन में हम ऐसे ही झालर लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे पूरा toran कंप्लीट कर लिया है और ये देखिए toran कितना प्यारा लग रहा है। आप चाहे तो इसे कलरफुल भी बना सकते हैं। आपके पास अगर ऊन के टुकड़े बच गए हैं तो आप उससे भी एक एक लड़ी बना के और इस toran को कंप्लीट कर सकते हैं। तो दिवाली के लिए आप ये toran ज़रूर बनाना, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। I hope आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो ज़रूर लाइक करना और नए नए डिज़ाइन को सीखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.